उतर प्रदेश से आई एक तस्वीर ने देश में दरिंदगी की नई इबारत लिख दी है एक दिव्यांग और उसके साथ छट से रसी पटांग कर कई घंटों तक डंडों से उसे पीटा गया ये खबर हापुर से आई है जहाँ पर दबंगो ने एक दिव्यांग और उसके साथी को बंधग बनाया और करीब 6 घंटे तक उसे जम कर पीटा और जब दिव्यांग ने शोर मचाना शुरू किया तो पहले उसके मुँ में कपडा ठूँच दिया गया और फिर उसका अंगूठा काट दिया गया मामला सिंभावली थाना शेतर के देवली गाउं का है जानकारी के मताबिक परस चोरी के आरूप में गाउं के ही कपल ने अपने दोस साथी मूतन और भरत के साथ मिलकर कर सकती है इस जोरान उनने दिव्यांग अनिल का अंगूठा पर पाट दिया और जब अनिल और रोहिद घर नहीं पहुंचे तो परिजनों ने उनकी तलास शुरू की और दोनों पेड़तों को आरोपी कपल की छटपन लटका पाया वहीं तीनों आरोपी मौका पासर पराग हो गए हैं घायल दिव्यांग अनिल का गाउं में ही लाच चल रहा था तो पुलस ने केस दर्च कर लिया है लेकिन तीनों भी आरोपी अब भी उसकी गिरफ से बाहर है तो छट से लटका कर आ कापुर की घटना है और लगातार ये पीछते हुए इन दिव्यांगों को वीडियो में जो शक्स दिख रहे हैं हम ये वीडियो दिखाने का मक्सद ये है कि यदि आप नहीं देखा है तो जरूर पुलिस को सूचना दें क्योंकि ये फुलिस की गिरफ से बाहर है छे से का और उन्होंने पुलिस में रिपोर्ट डाट की मौम्मा ताहिर हमारे साथ फून लाइन पर जुड़ गए हापुर से हमारे समधाता ताहिर क्या आप डेचर इस खबर पर ये तीनों शक्स जो बुरी तरह से इने पीटते हुए नजर आ रहे हैं उन तक पहुँच पाई है क्या पुलिस अभी तक आपको बताना चाहूंगा परसों की घटना है परसों ही इन दिवांग और उसके साथी को इन तीनों हैवानियत की हदे पार करते हुए करीब छे घंच तक अपने घर में बंद करकर बांग कर स्वाइस के साहरे बटका कर पीटा और पुलिस में अपडेट लेंगे हाला कि पुलिस दावे तो कर रही है कि जल्द गिरफतारी हो जाएगे लेकिन अभी तक ये उर्सकी पहुँच से बाहर है ये वीडियो लगातार हम आपको देखा रहे हैं यदि आपने नहीं कहीं दे जिस बेरहमी से 6-8 घंटे तक इन दोनों की पटाई की है एक शक्तिस में दिव्यांग भी है जब चिलाया तो मूं में कपड़ा चुने गया लाठी डंडे लगातार घंटों तक ये पर बरसाती रहे